जब हुआ करता था ना फोर जी का ज़माना, भाई तब के ना जो पंद्रह हज़ार में स्मार्टफोन्स आते थे भाई उनके कैमरास भले तेरह मेगापिक्सल के होंगे, लेकिन जो वीडियो रिकॉर्डिंग और जो फोटो का आउटपुट वो निकाल के देते थे ना भाई, आज के ये स्मार्टफोन्स उनका मुकाबला कर ही नहीं सकते हैं। भाई पंद्रह हज़ार में तुम्हें फोर के तक की वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता था, तुम उसमें प्रो लेवल की फोटोग्राफी करते थे, ब्लॉगिंग करते थे, और ऐसे ऐसे फीचर्स होते थे ना भाई उन स्मार्टफोन्स में, भाई उस जमाने की तो बात ही अलग थी। और आजकल का जमाना है फाइव जी का। भैया जब से फाइव जी ने अपना दबदबा बनाया है ना, तब से सारे ब्रांड स्मार्टफोन्स के ऊपर ना कॉम्प्रोमाइज़ करना स्टार्ट हो गए हैं। जितने भी स्मार्टफोन के फीचर्स होते हैं ब्रांड कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं। चल भाई इसमें भी चलो छोड़ देते हैं, इसमें भी नमक कम है, किसी में मसाले कम डाल रहे हैं, कभी क्या कर रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा ढूंढने के बाद, काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करने के बाद, कई चीज़ों को परखने के बाद, अलग अलग कॉम्बिनेशन परम्यूटेशंस को बनाने के बाद मैंने पांच स्मार्टफोन्स इस VIDEO में शामिल करे हैं। और इन स्मार्टफोन्स में आपको कैमरा से रिलेटेड कोई भी शिकायत नहीं रहेगी, इस बात की मैं आपको आश्वासन दिलाता हूं। इनमें आपको अच्छा चिपसेट मिल जाएगा, ओ एस का सपोर्ट मिल जाएगा, प्रो वीडियोग्राफी करना चाहो कर सकते हो, फोटोग्राफी कर सकते हो, ऑनलाइन कंटेंट बनाना चाहते हो बना सकते हो, ब्लॉगिंग करना चाहते हो उसके लिए भी यूज़ कर सकते हो। और इस सब के साथ अगर आप लोग जो हो इन स्मार्टफोन्स में मीडियम से हैवी लेवल की गेमिंग करना चाहते हो वो भी बड़े आराम से कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा टॉप नॉच का यूजर एक्सपीरियंस विद नामी ग्रामी ब्रांड्स। तो नंबर फाइव से स्टार्ट करेंगे हमेशा की तरह। नंबर फाइव पे हमने रखा है Redmi Note 12 5G। इसके बारे में मुझे कुछ भाइयों ने बताया कि भाई स्मार्टफोन लैग कर रहा है, इसमें काफ़ी दिक्कत है, ये है वो है। तो भाई मैंने कुछ पर्सनली फील किया, लेकिन कैमरा के मामले में स्मार्टफोन पंद्रह हज़ार के अंदर मिल रहा है, ऊपर से फाइव जी है, तो काफ़ी मतलब फीचर्स के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी सही है इस प्राइस पॉइंट के ऊपर। लेकिन इस लिस्ट में ये नंबर फाइव पर इसीलिए है क्योंकि इसकी काफ़ी ज़्यादा मुझे कंप्लेंट्स मिली थी। देखो इसके अंदर यूं तो क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन जेन टू का प्रोसेसर है और 6.79 इंच की आईपीएस एलसीडी है और कहने को 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देता है। और तो और यहाँ पर आपको इसके अंदर सो कॉल्ड गोरिल्ला ग्लास की थ्री प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। डुअल कैमरा सेटअप दे रखा है, 50 मेगापिक्सल का वाइड एंगल, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा है। यहाँ पर आपको 4K का तो ऑप्शन मिलने वाला रहा नहीं है, तो फुल फ्लैश फुल एचडी में तुम वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। फ्रंट में 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस दे रखा है, काफी वाइड सेल्फीज लेता है, मैंने खुद की लेकर रखी रखी है, लेकिन उसका फोर जी वेरिएंट था, काफी अच्छी सेल्फीज ये ले लेता है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, अठारह वाट की फास्ट चार्जिंग देता है। डब्बे के अंदर आपको बाईस पॉइंट पाँच वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिल जाएगा। फाइव जी स्मार्टफोन रहने वाला है, एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज देता है, एक टीबी तक तुम इसकी स्टोरेज को बढ़ा सकते हो बिना किसी दिक्कत के। और यहाँ तक कि ये स्मार्टफोन तुम्हें डस्ट रेजिस्टेंस और वाटर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। फ्लिपकार्ट पर इसका फोर और वन ट्वेंटी एट जी वाला वेरिएंट जो है वो तेरह हज़ार चार सौ चालीस रुपये में मिल जाएगा। अमेजोन में जाओगे तुम इसके सिक्स वन ट्वेंटी एट वाले के लिए तो तुम्हें बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये मिल जाएगा। बाकी इसका अदर वेरिएंट भी है, तुम उन्हें भी चेकआउट कर सकते हो। इसके पीछे तुम्हें एक प्रीमियम ग्लास ब्लैक बैक जो है देखने को मिल जाएगी। प्राइमरी कैमरास डे लाइट में काफ़ी तगड़ा काम करते हैं, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी निकाल कर देता है स्मार्टफोन, बैटरी लाइफ काफ़ी सही है। कौन की बात करूं तो इसका जो पोर्ट्रेट मोड था उसमें थोड़ी सी अगर इंप्रूवमेंट ये लोग कर देते तो काफ़ी सही हो जाना था इसने।
फास्ट चार्जिंग जो थी थोड़ी सी अच्छी हो सकती थी, लेकिन अभी जो है वो भी काफी सही है। और ब्लोटवेयर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और ये एक ऐसा स्मार्टफोन है इस प्राइस पॉइंट के ऊपर जो यार काफी फाइन परफॉर्मेंस निकाल कर देता है और अच्छी बैटरी लाइफ के साथ। अब नंबर फोर पे इसमें जाएंगे। नंबर फोर पे हमने रखा है रियलमी की तरफ से Realme Narzo sixty five G as compare to Redmi Note twelve। इसके अंदर थोड़ा अच्छे कैमराज आपको देखने को मिलने वाले हैं। MediaTek Dimensity six zero two zero, Android version thirteen, eight GB की रैम, six point four three inches की सुपर एमोलेड डिस्प्ले, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और सो कॉल्ड गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन। बात करें इसके कैमरा सेटअप्स की, देखो 64 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल है जो 2 मेगापिक्सल के डेप्थ कैमरा के साथ आता है। एलईडी फ्लैश है, 4K तक का तो मैंने कहा ना भूल ही जाओ भाई। और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल लेंस है, यहाँ से भी तुम फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। अब बैटरी की बात करूँ तो जो पाँच हज़ार एम एच की इसकी बैटरी है ना, वो 33 वाट की super B E O O C E charging के साथ आती है। अब एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज देने के बावजूद ये एक टीबी तक तुम्हें इसे बढ़ाने का चांस देता है, लेकिन डस्ट रेजिस्टेंट वाटर रेजिस्टेंस तुम्हें स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलेगी। और इसका 8 और वन ट्वेंटी एट जी वाला वेरिएंट जो है वो fourteen thousand nine hundred ninety nine rupees में मिलेगा। अब काफ़ी स्टाइलिश सा डिज़ाइन ये देता है, बैटरी लाइफ काफ़ी तगड़ी है और जो इसकी एमोलेड डिस्प्ले है काफ़ी डिसेंट है प्राइस के हिसाब से। अ, लेकिन अगर हम पर एक अल्ट्रा वाइड शूट होता तो उसको इसका कैमरा काफ़ी बढ़िया हो जाना था। लो लाइट में परफॉर्मेंस थोड़ी सी और अच्छी हो सकती है, जो भी है वो भी ठीक है वैसे तो, और चार्जिंग स्पीड थोड़ी सी स्लो है, बट ये इस प्राइस पॉइंट के अंदर काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसके बाकी फीचर्स काफ़ी इंप्रेसिव से हैं, जैसे सुपर एमोलेड डिस्प्ले, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 का एसओसी, एक डिसेंट परफॉर्मेंस डिलीवर करना ये काफ़ी अच्छा है इस प्राइस पॉइंट के ऊपर। बजट यूजेस के लिए तो स्मार्टफोन किसी वरदान से कम नहीं रहने वाला। नंबर थर्ड पर है सैमसंग गैलेक्सी एम थर्टी फोर। यूं तो ये नंबर वन पे जाने वाला था, लेकिन यहाँ पर नंबर वन पर कोई और स्मार्टफोन आ गए हैं, लेकिन आप इसके साथ भी कंसीडर कर सकते हो। मैं इसे हाईली रिकमेंड करूंगा कैमरा के मामले में। Samsung Exynos one two eight zero Android version thirteen के साथ है, सिक्स जीबी की रैम, सुपर एमोलेड six point five inches की डिस्प्ले, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देता है। कैमराज इसके काफी नेक्स्ट लेवल का काम करते हैं। इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से सिर्फ ये एकलौता स्मार्टफोन है जो आपको फोर के तक की वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देगा। इसके आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप है, यहाँ पर तुम्हें 50 मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल देखने को मिल जाएगा जो टेन एक्स का डिजिटल जूम देता है, 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा देखने को मिल जाएगा। बाकी 13 मेगापिक्सल का फ्रंट में इन्होंने दे रखा है और वहां से भी काफी अच्छी खासी वीडियो रिकॉर्डिंग फोटोग्राफी तुम कर सकते हो। बैटरी भी काफी अच्छी देता है ये, अगर तुम लोग ब्लॉग वगैरह बनाना चाहते हो तो इसकी बैटरी काफी लंबी मिल जाती है। छह हज़ार एम एच की बैटरी, 25 वाट की fast charging, one twenty eight G B internal storage एक टीबी तक बढ़ा सकते हो। पंद्रह हज़ार ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा, क्योंकि, अ, थोड़ा सा इसके अंदर तुम्हें ना बारह सौ रुपये का एक इंस्टेंट डिस्काउंट मिलता है अगर तुम वन कार्ड का क्रेडिट कार्ड यूज़ करोगे तो। इसमें बैंक ऑफर वगैरह लगाओगे ना तो ये स्मार्टफोन अभी के टाइम में तुम्हें पंद्रह से नीचे में तो देखने को मिलने ही वाला है। बाकी इसकी डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है और जो <clears throat> इसकी जो बैटरी लाइफ है वो काफ़ी लंबी है भाई, डेढ़ दिन तक चल जाती है बड़े आराम से। परफॉर्मेंस काफ़ी सही है, एवरीडे यूज़ के लिए काफ़ी अच्छा है। चार्जर तुम्हें अलग से खरीदना पड़ेगा, लो लाइट की फोटोग्राफी तुम्हें, तुम्हें, अ, थोड़ा सा ही स्ट्रगल करता हुआ दिखने वाला है। बाकी काफ़ी अच्छी चॉइस रहने वाली है अगर मल्टीमीडिया कंजप्शन तुम करते हो, और काफ़ी अच्छी डिस्प्ले तुम्हें देता है, बैटरी लाइफ काफ़ी इंप्रेसिव है इसकी। अगर डिवाइस परफॉर्मेंस बात करूँ इसके रेगुलर यूजेज के लिए तो ये अपने एक्सपेक्टेशन से काफ़ी अच्छा उतरता है और कैमरा एक्सेस जो है काफ़ी फाइन डिटेल्स को कैप्चर करते हैं। और अगर यहाँ पर क्लाउडी कंडीशन से बाहर तब भी ये कलर एक्यूरेसी को बिल्कुल एक्यूरेट करता है, मतलब कलर्स जो होते हैं ना इसमें एकदम एक्यूरेट आते हैं, मतलब कोई ज़्यादा दिक्कत वो नहीं करती। काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन इस प्राइस पॉइंट के ऊपर है और मैं इसे हाईली रिकमेंड करूंगा। अगर आप लोग कैमरा सेंट्रिक चाहते हो सैमसंग के स्मार्टफोन पर डेफिनेटली जा सकते हो।
नंबर सेकंड पे हमने रखा है उन यूजर्स के लिए जो एक क्लीन यूआई चाहते हैं, जैसे कि मोटोरोला ऑफर करता है। Motorola G fifty four MediaTek Dimensity seven zero two zero है, एट जी बी ऑफ रैम है, सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की I P S L C D है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देती है। कैमरा सेटअप यहाँ भी नेक्स्ट लेवल का दे रखा है। पचास मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल है जो एट एक्स का डिजिटल जूम देता है। बाकी एक आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस इन्होंने दे रखा है और एक फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है। फोर के तक की वीडियो तुम यहाँ रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे। सोलह मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है। बैटरी की बात करूँ तो जो इसकी बैटरी है वो पूरी छह हज़ार एम एच की है, जो तीस वाट की टर्बो चार्जिंग के साथ आती है। वन ट्वेंटी एट जीबी की इंटरनल स्टोरेज एक टीबी तक बढ़ा सकते हो। डस्ट रेजिस्टेंट, वाटर रेजिस्टेंस तुम्हें ये स्मार्टफोन देखने को मिलेगा। अमेजोन पर इसका करंट प्राइस तुम्हें एट और वन ट्वेंटी एट जीबी वाले मॉडल का सोलह हज़ार दो सौ रुपये में मिल जाएगा और हाई एंड का थोड़ा सा महंगा होगा। बाकी ये जो स्मार्टफोन है काफी फाइन परफॉर्मेंस निकाल के देता है। स्टीरियो स्पीकर्स लगा के दिए हैं, बैटरी लाइफ काफी अच्छी है, छह हज़ार एम एच की बैटरी लाइफ है भाई। कैमरास काफी सही काम करते हैं इसके और चार्जिंग स्पीड थोड़ी सी अच्छी होती है तो स्मार्टफोन अच्छा हो जाता है। और सॉफ्टवेयर अपग्रेड जो है इसमें दो तीन साल के मिलते तो काफी अच्छा था, लेकिन एक ही सॉफ्टवेयर अपग्रेड मिलेगा, यानी कि अभी ये एंड्रॉइड थर्टीन पर आया तो तुम इसमें एंड्रॉइड फोर्टीन तक ही अपग्रेड कर पाओगे। काफी अच्छा स्मार्टफोन है इस प्राइस पॉइंट के ऊपर से। कैमरा सेंटर के लिए चाहो तुम इसके साथ भी जा सकते हो सैमसंग गैलेक्सी और मोटोरोला की तरफ। नंबर वन पर भी दो स्मार्टफोन्स आते हैं। नंबर वन पर एक तो आता है वीवो की तरफ से वीवो टी टू और एक आता है I Q Z seven S. देखो दोनों स्मार्टफोन्स काफी अच्छे हैं, लेकिन अगर तुम लोगों को कोई एक बढ़िया सा स्मार्टफोन चाहिए वीवो की तरफ से तो तुम वीवो की तरफ जा सकते हो। और वीवो तो वैसे भी अपने कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन्स के लिए जाना जाता है। वीवो के अंदर तुम्हें इस वक्त इस वाले स्मार्टफोन में वीवो टी टू में Qualcomm Snapdragon six ninety five with six GB of RAM, six point three eight inches की एमोलेड डिस्प्ले, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, डुअल कैमरा सेटअप दे रखा है, सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी है, दो का डेप्थ कैमरा है, फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी कैमरा दे रखा है इन्होंने, पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी है, बैटरी के मामले में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज है, और फोर्टी फोर वाट की फ्लैश चार्जिंग इन्होंने यहाँ पर दे रखी है। पंद्रह हज़ार नौ सौ नब्बे में तुम्हें ये स्मार्टफोन देखने को मिल जाएगा क्रोमा के ऊपर, लेकिन फ्लिपकार्ट के ऊपर इसका प्राइस पंद्रह से नीचे है, बारह हज़ार के आसपास इसका प्राइस तुम्हें देखने को मिल जाता है। बाकी इसके अंदर तुम्हें एक ब्राइट एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी, काफ़ी अच्छी है प्राइस के हिसाब से। बैटरी लाइफ काफ़ी सही है, कैमराज डे लाइट में काफ़ी अच्छा काम करते हैं, परफॉर्मेंस काफ़ी डिसेंट सी देता है। लो लाइट की फोटोग्राफी में तुम्हें थोड़ा सा स्ट्रगल करता हुआ दिखेगा इसका कैमरा। स्टीरियो स्पीकर्स नहीं है और ब्लोटवेयर और पुश नोटिफिकेशंस आपके प्राण खा सकती हैं, बस यही है। लेकिन एवरीडे यूज़ के लिए ये डिवाइस काफ़ी सही रहने वाला है। काफ़ी अच्छे खासे कलर चेंजिंग डिजाइन के साथ आने वाली स्मार्टफोन जो है इसके अंदर काफ़ी तगड़ी चिपसेट दे रखी है लोगों ने, सिक्स नाइन्टी फाइव स्नैपड्रैगन का। काफ़ी अच्छी फोटो स्मार्टफोन से आप फोटोज क्लिक कर सकते हो। एवरीडे यूज़ के लिए, नॉर्मल टास्क के लिए स्मार्टफोन काफ़ी सही रहने वाला है। लेकिन अगर आप लोगों को वीवो का नहीं चाहिए, ये आपको फ्लिपकार्ट में मिलता है, आपको अमेजोन से चाहिए और चाहिए भी किसी अच्छी कंपनी का, तो आई क्यू की तरफ से जेड सेवन एस आप ले सकते हैं। इसके अंदर भी क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव देखने को मिलेगा, सिक्स पॉइंट थ्री एट इंच की एमोलेड है डिस्प्ले है, लेकिन कैमरा जो है एक्सीलेंट क्वालिटी का दे रखा है। सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल है जो दो मेगापिक्सल के डेप्थ के साथ आता है। और यहाँ पर तुम फ्रंट में तुम्हें सोलह मेगापिक्सल का एक कैमरा दे रखा है जो फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड करता है। और बैटरी के मामले में भी तुम्हें कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा क्योंकि फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड एमएएच की बैटरी है जो फोर्टी फोर वाट की फ्लैश चार्जिंग के साथ आती है। डस्ट रेजिस्टेंट, वाटर रेजिस्टेंट के साथ आने वाला ये स्मार्टफोन एक सौ अट्ठाईस जीबी की इंटरनल स्टोरेज एक टीबी तक बढ़ाने का ऑप्शन देता है। पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में तुम्हें अमेजोन से मिल जाएगा। इसके हायर बैंड के साथ जाओगे तो वो सोलह हज़ार का तुम्हें पड़ जाएगा। काफ़ी अच्छी लुक है, काफ़ी अच्छी फील देता है, काफ़ी हल्का स्मार्टफोन है, हाथ में ज़्यादा फील नहीं होता। बैटरी लाइफ काफ़ी डिसेंट सी है इसकी, डिस्प्ले काफ़ी अच्छे कलर्स प्रोड्यूस कर देती है, प्राइमरी कैमरा काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं, पूरा स्मार्टफोन ओवरऑल काफ़ी अच्छा है। और लेकिन यहाँ पर एक नॉच देखने को मिलता है जो काफ़ी आउटडेटेड सा लगता है। बेजल्स काफ़ी थिक हैं इसके और स्पीकर्स थोड़े से बिलो द एवरेज रहते हैं। बाकी जो स्मार्टफोन है इसका, भाई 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 इसकी तो बात कहने ही क्या है, मतलब स्मार्टफोन नेक्स्ट लेवल का काम करता है हर बार की तरह। तो भाई 10 मिनट की इस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बता दिया कि कौन से वो बेस्ट 5 कैमरा स्मार्टफोन्स है 15,000 के अंदर। तो तुम लोगों को जो स्मार्टफोन अच्छा लगता हो तुम उसके साथ जा सकते हो। और लास्ट के मतलब जो ऊपर के टॉप 3 स्मार्टफोन्स मैंने बताया ना, 3-4, भाई ये नेक्स्ट लेवल के लिए हैं, तुम इनमें से किसी के साथ भी आंखें बंद करके जा सकते हो। चलो मैं मिलता हूं तुमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम और जय हिंद। नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब करो, बाकी के कंटेंट को जरूर से चेकआउट करना। मैं मिलूंगा तुम्हें नेक्स्ट वीडियो में।